Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं कक्षा आठ के विषय विज्ञान का प्रारंभिक शिक्षा पूर्णता प्रमाण पत्र परीक्षा पेपर। तो प्रश्न पत्र लेकर आए हैं आपके सब्जेक्ट Science का। स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट वीडियो को देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो आपके लिए। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से बिना देरी किए। पता ही है आपको कि आपका पेपर चार पार्ट्स में डिवाइड आएगा, ए बे से दे, जिसमें हम सबसे पहले देखेंगे खंड A part A. First question है, खरीफ की फसल है। निम्न में से आपको खरीफ की फसल बताना है, गेहूं, मटर, मक्का, चना। मलेरिया रोग का वाहक है, कौन वाहक है? मादा एनाफिलीज मच्छर है। ऑप्शन ए को करेक्ट कर देना है आपको। वैसे हम आंसर देखेंगे अभी, पहले हम क्वेश्चंस को समझ लेते हैं, क्योंकि जिन बच्चों ने भी तैयारी कर रखी है उन्हें ताकि रियलाइज़ हो जाए कि हमारे क्वेश्चन कितने सही हो रहे हैं, हमने जो पिछले पेपर किए हैं, क्योंकि उन्हीं में से ही रिलेट, उन्हीं में से ही सभी क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे होंगे। तो हम आंसर्स भी देखेंगे, पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। संश्लेषित रेशा है, संश्लेषित रेशा कौन सा है? निम्न में से किसको पीटकर चादरों में परिवर्तित किया जा सकता है? चादर में किसको परिवर्तित किया जा सकता है? चांदी में, चांदी को, है ना, ठीक है, धातु है ना, तो धातु को हम जब पीटते हैं तो वो चादर के रूप में एक विस्तारित रूप ले लेता है, ठीक है। समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन, सूर्य का प्रकाश, वायु, जल, पेट्रोलियम। तो सूर्य का प्रकाश, वायु, जल तो हमेशा ही रहेंगे। पेट्रोल जो है वो समाप्त होने वाला एक प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है। वनोन्मूलन का कारण है, वनोन्मूलन का कारण क्या है? कृषि के लिए वनों को काटना, ईंधन के रूप में लकड़ी जलाना, दावानल एवं भीषण सूखा, उपरोक्त सभी। तो सभी है ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन दे। आंतरिक निषेचन होता है, आंतरिक निषेचन क्या होता है? मादा के शरीर में, मादा के शरीर के बाहर, नर के शरीर में, नर के शरीर के बाहर। तो मादा के शरीर में होता है आंतरिक निषेचन। निम्नलिखित में से संकटापन्न वन्य जंतु है, इनमें से कौन सा संकट उत्पन्न वन्य जंतु है जो कि लुप्त होते जा रहे हैं? बाघ, काले हिरन, बारहसिंगा, जंगली भैंसा। तो आपको बता देना है, ठीक है आंसर। मशीनों में बॉल बेयरिंग का उपयोग किया जाता है, क्या करने के लिए किया जाता है आपको बताना है, ठीक है। फ्रिक्शन को कम करने के लिए या फ्रिक्शन को बढ़ाने के लिए या एरिया को इंक्रीज करने के लिए या प्रेशर को इंक्रीज करने के लिए। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वाक ध्वनि की आवृत्ति न्यूनतम होने की संभावना है? वाक ध्वनि की आवृत्ति न्यूनतम, छोटी लड़की की, छोटे लड़के की, पुरुष की या महिला की।
विद्युत का सुचालक, लकड़ी, प्लास्टिक, लोहा, उपरोक्त सभी। तो विद्युत का कुचालक होता है लकड़ी, प्लास्टिक, ठीक है। लोहा जो होता है ना वो विद्युत का सुचालक है। यहाँ पर ऑप्शन से करेक्ट हो जाएगा। जब कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ते हैं तो छड़ क्या हो जाती है, बता देना है। भूकंप आने का कारण ईश्वर का प्रकोप, अतिवर्षा, पृथ्वी की प्लेटों की गतियां, ग्रहों की गति। तो भूकंप आने का कारण ऑप्शन से करेक्ट हो जाएगा, पृथ्वी की प्लेटों की गतियां। लाल ग्रह के नाम से जाने जाने वाला ग्रह मंगल, शुक्र, शनि, बुध। तो सबसे ज़्यादा जो ब्लिंक करता है, जो चमकता है, कौन सा तारा होता है, तो कौन सा ग्रह होता है, तो आपको बता देना है। रुधिर में ऑक्सीजन की वाहक क्षमता कम करने वाली गैस है। ऑक्सीजन की वाहक क्षमता कम जो कर देती है वो कौन सी गैस है? Carbon dioxide, carbon monoxide, ozone, जल वाष्प। सेकंड क्वेश्चन है, उचित शब्द छाड़कर रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए। फलीदार पौधों की जड़ों में क्या पाए जाते हैं? टाइफाइड किसके द्वारा होता है? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का उदाहरण है। धातुएं ऑक्सीजन से क्रिया कर क्या बनाती है? कौन सा जीवाश्म ईंधन है? प्रवासी पक्षी सुदूर क्षेत्रों से परिवर्तन के कारण पलायन करते हैं। क्या परिवर्तन होता है कि वो पलायन करते हैं? मौसम परिवर्तन, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन हमने पहले भी पढ़े हुए हैं, तो आपको आंसर आ ही रहा होगा, इसलिए मैं अभी के अभी तुरंत से आपको आंसर नहीं बता रही हूँ ताकि आपको रियलाइज हो जाए कि आपकी कितनी तैयारी है, ठीक है। टेडपोल का वैक्स में रूपांतरण क्या कहलाता है? क्या कहलाता है बताइए? टेडपोल का वैस्क में रूपांतरण कहलाता है कायांतरण, ठीक है। जूतों के तले किसके कारण घिस जाते हैं? घर्षण के कारण ऑब्वियसली, ठीक है। तो आधे तो क्वेश्चन के आंसर हम देखते ही जा रहे हैं। थर्ड क्वेश्चन है, यदि कथन सही है तो टी लगाना है आपको, यदि गलत है तो एफ लगाना है, यानी ट्रू और फॉल्स बताने हैं आपको। अवांछित या अप्रिय ध्वनि को संगीत कहते हैं, जी नहीं, गलत है ये, ठीक है, फॉल्स। सजातीय आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। पृथ्वी सौर परिवार का सबसे छोटा ग्रह है, जी नहीं, ये भी फॉल्स है। आंसू जल में विद्युत धारा का चालन होता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन एक प्रदूषक गैस है, तो जी हाँ है, सीएफसी। लोहे में संक्षारित होने तथा जंग लगने की प्रवृत्ति होती है, जी हाँ। प्रोजेक्ट टाइगर बाघ के संरक्षण से संबंधित है, तो टाइगर बाघ संरक्षण से ही संबंधित है प्रोजेक्ट टाइगर, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है, कॉलम ए को कॉलम बी से मिलान करना है। रबी की फसल इनमें से कौन सी है? रबी की फसल गेहूं, चना। एक प्रोटोजोआ, एक प्रोटोजोआ क्या है? कपास क्या है? प्राकृतिक रेशा है। डीजल मोटर ईंधन में काम आता है। अंडाणु उत्पादित होते हैं, अंडाणु उत्पादित होते हैं अंडाशय में।
एक प्रोटोजोआ क्या है? मलेरिया का कारक। ठीक है, तो ये हमने मिलान कर ही दिया है। फिफ्थ क्वेश्चन है, मिट्टी में पोषक स्तर को बनाए रखने के लिए क्या मिलाया जाता है? उर्वरक मिलाए जाते हैं। ठीक है, तो आपको लिखना है यहाँ पर प्रॉपर आंसर वे में। सिक्स क्वेश्चन है, कैरम खेलते समय कैरम बोर्ड पर घर्षण कम करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? हम पाउडर का इस्तेमाल करते हैं ना उसमें। ठीक है, सेवेंथ क्वेश्चन है, किसी एक ध्वनि प्रदूषक का नाम लिखिए। आपको एक ध्वनि प्रदूषक का नाम लिखना है जो नॉइस पॉल्यूटर है। एट्थ क्वेश्चन है, विद्युत के कुचालक पदार्थ का नाम लिखिए। नाइन्थ क्वेश्चन है, विष्णु उष्णन के लिए उत्तरदायी गैस का नाम लिखिए। अब देखेंगे पार्ट बी खंड ब। प्रश्न संख्या दस है, आप गर्मियों के लिए सूती या संश्लेषित रेशे में से किस रेशे के कपड़े पहन खरीदेंगे? कारण सहित लिखिए। इलेवन क्वेश्चन है, धातु अधातु में कोई तीन अंतर लिखिए। हमने पहले पिछले पीढ़ियों में ही कर रखा है धातु अधातु में जो आपका अंतर है। ट्वेल्व क्वेश्चन है, संगमरमर की फर्श पर साबुन के पानी से भरी बाल्टी उलट जाए तो इस फर्श पर आपके लिए चलना आसान होगा या कठिन? अपने उत्तर का कारण बताइए। थर्टीन क्वेश्चन है, आग बुझाने के लिए पानी के इस्तेमाल से पूर्व विद्युत आपूर्ति बंद क्यों की जाती है? फोर्टीन क्वेश्चन है, भूकंप से बचने के लिए आप क्या-क्या सावधानी बरतेंगे? तो ये सभी क्वेश्चन हमने कर रखे हैं पिछले वीडियो में। ठीक है, क्या-क्या सावधानी करेंगे, जैसे हम लकड़ी की टेबल के नीचे अपना सिर रख देंगे या हम घरों से बाहर निकलेंगे, सुरक्षित स्थान पर जाना चाहेंगे। ठीक है, बहुत सारी जो सावधानियां बरतते हैं जब भूकंप आता है तो वो लिख देनी है यहाँ पर। फिफ्टीन है, सौर परिवार का नामांकित चित्र बनाइए। आपको सौर परिवार का नामांकित चित्र बनाना है, नाम सही चित्र बनाना है। सिक्सटीन है, सीएनजी एलपीजी का ईंधन के रूप में उपयोग करने के क्या लाभ हैं? सीएनजी और एलपीजी का ईंधन के रूप में उपयोग करने के आपको लाभ बताने हैं। बेनिफिट ऑफ यूजिंग सीएनजी और एलपीजी एज फ्यूल। सीएनजी कम पॉल्यूटेड होता है ना, कम पॉल्यूशन करता है, तो इसका उपयोग आजकल ऑटो रिक्शा में भी देखा जा रहा है और कई सीएनजी गाड़ियों में किया जाता है। सेवनटीन क्वेश्चन है, नर जनन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। आपको नर जनन तंत्र का नामांकित चित्र बनाना है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का आपको डायग्राम बनाना है नेम सहित। खंड से है पार्ट सी, जिसमें है क्वेश्चन खरपतवार किसे कहते हैं, खरपतवार का नियंत्रण कैसे किया जाता है समझाइए। या फिर आप कर सकते हैं सिंचाई किसे कहते हैं, जल संरक्षित करने वाली सिंचाई की दो विधियों का वर्णन कीजिए। तो आप दोनों में से कोई एक क्वेश्चन कर सकते हैं। नाइनटीन क्वेश्चन है, वनोन्मूलन का अर्थ बताइए एवं इसके कारणों का उल्लेख कीजिए। या फिर आप कर सकते हैं रेड रेड डाटा पुस्तक क्या है, पुस्तक क्या है, किन्हीं दो संकटापन्न जंतुओं के नाम बताइए। अब कोई भी दो में से एक कर सकते हैं। हमने दोनों ही प्रश्नों के आंसर पिछले वीडियो में देख रखे हैं।
बीसवां प्रश्न है, मच्छर अपने पंखों को 500 कंपन प्रति सेकंड की औसत दर से कंपित ध्वनि उत्पन्न करता है। कंपन की आवृत्ति व आवृत काल ज्ञात कीजिए। ठीक है, अथवा आप या तो ये करें या फिर निम्नलिखित वाद्य यंत्रों के किस भाग से ध्वनि उत्पन्न होती है उस भाग का नाम लिखिए। ढोलक, सितार, बांसुरी, मंजीरा, इनके जिन भाग से ध्वनि उत्पन्न होती है वो आपको नाम लिखने हैं। तो कोई भी एक क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं यहाँ पर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल प्रदूषण को नियंत्रित करने के चार उपाय बताइए। जल प्रदूषण को नियंत्रित करने का चार उपाय लिखने हैं, या फिर वायु प्रदूषण से क्या आशय है, वायु प्रदूषण के हानिकारक प्रभावों का उल्लेख कीजिए। तो आपको कोई भी एक क्वेश्चन करना है, या तो एयर पोल्यूशन का कर लीजिए या फिर वाटर पॉल्यूशन का कर लीजिए। तो इस तरह से कंप्लीट होता है पूरा आपका ये पेपर सब्जेक्ट Science का, जिसमें आपने टोटल 21 प्रश्न देखे हैं। स्टार्टिंग से लेकर एंड तक मैंने सभी क्वेश्चन को आपको समझाने की कोशिश की है। जल्दी हम इसके आंसर्स भी देखेंगे। वैसे तो सभी आंसर्स आपको आ ही गए होंगे, साथ के साथ मैंने कुछ आंसर्स तो बता ही दिए हैं आपको, फिर भी हम थोड़ी ही देर में इसका सॉल्यूशन भी लेकर आ रहे हैं, तो जुड़े रहिए इसी तरह हमारे चैनल के साथ। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन में क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको तुरंत से नोटिफिकेशन मिल सके जब भी हम वीडियो अपलोड करें इसके सॉल्यूशन का। तो इसी तरह जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।